साथियों, आप सबको सादर नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं, SAGAR ACADEMY के प्लेटफॉर्म पर गणित पढ़ाने के साथ-साथ हम बीच-बीच में आपसे तमाम प्रेरक प्रसंगों पर बात करते रहते हैं। इसके पीछे हमारा उद्देश्य होता है कि आपकी सोच अच्छी हो, सकारात्मक हो। व्यक्ति के सुखी जीवन के लिए उसकी सोच का अच्छा और सकारात्मक होना बहुत आवश्यक है। इसी कड़ी में आज हम बहुत ही सामायिक और प्रासंगिक विषय पर आपसे बात करना चाहते हैं। इधर हम देख रहे हैं साथियों कि तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पर ऐसी रहती हैं कि लोग अलग-अलग जातियों के विषय में तमाम प्रकार की नकारात्मक टिप्पणी करते रहते हैं, एक दूसरे को शक और अविश्वास की नज़र से देखते हैं, जबकि सच्चाई इसके विपरीत है। इसी से जुड़ी एक बहुत ही रोचक, बहुत ही प्रेरक कहानी लेकर आपके बीच आया हूं। एक बार की बात है, एक जिले में बहुत ही जातीय संघर्ष के हालात बने हुए थे। दो जातियों के बीच टकराव की स्थिति थी। दोनों ही जातियों के लोग एक दूसरे को शक और अविश्वास की नज़र से देख रहे थे, लोगों के बहकावे में आ चुके थे। उसी समय एक दिन शहर से गांव की तरफ आने वाली बस में एक साथ एक बुजुर्ग और एक नौजवान चढ़े। संजोग की बात थी कि वह बुजुर्ग और नौजवान दोनों अलग-अलग उन्हीं जातियों से ताल्लुक रखते थे जिन दो जातियों के बीच टकराव के हालात थे। दोनों एक दूसरे के विषय में, अलग-अलग जातियों के विषय में तमाम नकारात्मक चीजें सुन रखे थे। दोनों ही एक दूसरे को शक और अविश्वास की नजर से, डरी और सहमी हुई नजरों से देख रहे थे। उस बुजुर्ग आदमी ने सुन रखा था कि यह नौजवान जिस जाति से ताल्लुक रखता है उस जात के लोग अच्छे नहीं होते हैं, बेहद खतरनाक और अविश्वसनीय होते हैं। ठीक इसी प्रकार उस नौजवान ने उस बुजुर्ग आदमी के जात के विषय में सुन रखा था कि यह बुजुर्ग आदमी जिस जाति से ताल्लुक रखता है उस जात के लोग बेहद अविश्वसनीय और खतरनाक होते हैं। दोनों इस प्रकार एक दूसरे को लेकर अपने काल्पनिक ख्यालों की वजह से डरे और सहमे हुए थे। बस जब आगे बढ़ी, चलने लगी, बस कुछ समय बीतने के बाद जब उस बस स्टॉप पर पहुंचे जहां दोनों को एक साथ उतरना था, उस वक्त अंधेरा हो चुका था। यह भी संजोग था कि उस बुजुर्ग आदमी और नौजवान का घर एक ही रास्ते पर था।
बुजुर्ग आदमी का घर पहले पड़ता था और उस नौजवान का गांव उस बुजुर्ग आदमी के गांव के बाद पड़ता था। दोनों एक दूसरे से डरे हुए थे, अपनी आशंका के कारण, अपने शक और अविश्वास के कारण। बुजुर्ग आदमी तेज रफ्तार से चल रहा था। उसको डर था कि कहीं आगे अंधेरे और सन्नाटे का फायदा उठाकर यह नौजवान उस पर हमला न कर दे। वहीं दूसरी ओर वो नौजवान भी डरा हुआ था कि इस बुजुर्ग आदमी का घर रास्ते में पड़ता है, कहीं ऐसा न हो कि अपने गांव में पहुंचकर जब मैं पार करूं उस गांव को तो मेरे ऊपर हमला कर दे। इस तरह से दोनों एक दूसरे से डरे सहमे तेज कदमों से आगे चले जा रहे थे। बुजुर्ग आदमी ज्यादा डरा हुआ था, ज्यादा तेज जा रहा था। बुजुर्ग आदमी अपने गांव पहुंच गया। अपने घर पहुंचकर उसने राहत की सांस ली। उस बुजुर्ग आदमी का घर उस गांव में रास्ते के किनारे ही था। इधर वो नौजवान आगे बढ़ रहा था। रास्ते में एक सूखा कुआं पड़ता था। अंधेरे के कारण वो नौजवान समझ न सका और उस सूखे कुएं में गिर पड़ा। अंधेरा हो चुका था, मौसम भी खराब था, धीरे धीरे बारिश भी शुरू हो चुकी थी। बारिश का पानी धीरे धीरे उस कुएं में आ रहा था। अब नौजवान बहुत डर चुका था। उसको लग रहा था कि यहां चिल्लाने रोने से भी उसकी आवाज कोई नहीं सुन पाएगा। आज की रात उसकी आखिरी रात होगी। धीरे धीरे उस कुएं में पानी बढ़ता जाएगा और उसी कुएं में डूबकर मर जाएगा, किसी को पता भी नहीं चल पाएगा। नौजवान अब डरा सहमा अपने मौत की प्रतीक्षा कर रहा था। उधर वह बुजुर्ग आदमी कुछ देर तक अपने घर पर पहुंचने के बाद ये सोचता रहा कि आखिरकार वह नौजवान उसके पीछे ही आ रहा था, तो अब तक वह इस रास्ते से गुजरा क्यों नहीं। उसके बाद उस बुजुर्ग आदमी की चिंता उस नौजवान को लेकर बढ़ने लगी। न जाने क्या उसको सूझा। उस बुजुर्ग आदमी ने टार्च लिया और रस्सी उठाया। उसको लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं वो नौजवान उस कुएं में गिर पड़ा हो जो रास्ते में पड़ता है। बुजुर्ग आदमी फिर तेज कदमों से पीछे उसी रास्ते की तरफ बढ़ा, उस कुएं के पास पहुंचा रास्ते में जो था, और वहां पहुंचकर उसने टार्च जलाकर देखा तो नौजवान कुएं में था और कुएं में धीरे धीरे पानी भी भर रहा था। उस बुजुर्ग आदमी ने कहा, कि बेटा मैं तुमको निकाल सकता हूं इस कुएं से, लेकिन ये बताओ कहीं निकलने के बाद तुम मेरे ऊपर हमला तो नहीं कर दोगे, मुझे मार तो नहीं दोगे? उस नौजवान ने जो सुन रखा था, जो सोच रखा था उस बुजुर्ग आदमी के विषय में, वह अवाक रह गया कि जिसको हम इतने शक की नज़र से देख रहे थे, आज वही जीवन बचाने आया। उसने हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि आपकी गलतफहमी थी, ऐसा नहीं। फिर उस बुजुर्ग आदमी ने नौजवान को कुएं से बाहर निकाला। निकलते ही वो नौजवान बुजुर्ग आदमी के पैरों पर गिर पड़ा। उसको अपनी गलती का एहसास हुआ। उस बुजुर्ग ने भी उस नौजवान को उठाकर अपने गले से लगा लिया। दोनों के अंदर जो एक शक और अविश्वास था वो दूर हो चुका था। दोनों एक दूसरे से लिपट कर रो पड़े कि आखिरकार इतनी यात्रा के दौरान एक दूसरे से कैसे डरे और सहमे हुए थे। तो साथियों, आज की तारीख में हम सब के अंदर जो तमाम प्रकार की नकारात्मक चीजें कुछ लोग अपने एजेंडे के तहत भर रहे हैं, वो गलत है। एक दूसरे पर शक और अविश्वास करना छोड़िए, एक दूसरे पर भरोसा करना सीखें। हम आपकी कहानी लगभग ऐसे ही है, उस बुजुर्ग आदमी और नौजवान की तरह से गलतफहमी में हम सब जी रहे हैं, अनावश्यक ही एक दूसरे पर शक कर रहे हैं। साथियों, भरोसा करना सीखिए। दूसरी जातियों में भी आपके अच्छे मित्र और शुभचिंतक हो सकते हैं, जो सुख दुख में आपके काम आ सकते हैं। यदि यकीन ना हो तो आप एक चीज जरूर कीजिएगा, आज आप बैठ करके सोचिएगा, पांच ऐसे लोगों की सूची बनाइए जो आपके दुख में काम आए हों। आप पाएंगे कुछ पांच की सूची में कम से कम चार ऐसे लोग होंगे जो आपके अपने जाति के नहीं होंगे। इसके बाद पांच ऐसे लोगों की सूची बनाइए जिनकी वजह से आपको तकलीफ पहुंची हो कभी ना कभी, तो आप पाएंगे तकलीफ पहुंचाने वालों में से कम से कम चार लोग आपके अपने बिरादरी के होंगे, अपनी जाति के होंगे। साथियों, आइए संकल्प लें कि हम एक दूसरे पर शक और अविश्वास नहीं करेंगे। जात के आधार पर किसी को शक की नज़र से नहीं देखेंगे। दूसरों पर भरोसा करना सीखें, दूसरों की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना सीखें। इसी में आपका भला है, समाज का भला है और पूरे देश का भी भला होगा। साथियों, इसी के साथ आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। कितने मिनट गया आप?